नमस्ते भाई कैसे हो तो भाई आज कि ये breaking news काफी तगड़ी होने वाली है क्योंकि अभी तक आपने बिहार estate का form नहीं भरा हुआ है बिहार estate 2024 का अगर form नहीं भरा है तो आपके लिए तगड़ी news है क्योंकि अभी आपकी date बढ़ाई जा चुकी है आई इस article में पढ़ते हैं तो आप यहार देख सकते हैं कि लिखा हुआ है कि बिहार estate 2024 बिहार STET यानि कि आपका जो estate है परिच्छा के लिए आवेधन की अंतिम टिसी दोस्तों बढ़ाई जा चुकी है लेकिन अभी आपको एक प्रॉब्लम देखने के लिए मिलेगी मैं उसके बारे मैं बाद में बात करता हूँ पर यहां पर दोस्तों हम यहां पर नियम जान लेते हैं कि इनके क्या हैं तो आप देख सकते हैं तो यहां पर लिखा हुआ है कि बिहार जो estate परिच्छा 2024 है उसके आवेधन की अंतिम टिसी बढ़ाई किया है और कप की गई है तो आप देख सकते हैं कि 7 जनवरी 2024 तक दोस्तों इसका आवेधन किया जा सकता है अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि जिन काडिडेट्स ने अपना फॉर्म अभी तक फिलप नहीं किया है उन लोगों को क्या करना होगा और क्या दिक्कते अभी आ रही है तो यहां से दोस्तों इस आर्टिकल जो हमारा है हिंदुस्तान टाइम्स का उसके नीचे का चलिए अब हम आपको आर्टिकल पढ़ते हैं और आपको दिखाते हैं तो भई आप देख सकते हैं कि यहां पर साफ साफ लिखा हुआ कि बिहार एस्टेट परिच्छा दोरर 24 के लिए अवेदन की अंतिमतिती बढ़ायत दी गई है अब एस्टेट आपका जो है विसेज विद्याल है जो एस्टेट का फुल पाम है विसेज विद्याल है अध्य लोग आगे पढ़ते हैं तो इसमें एक जिन एक्चुक उमीद्वारों ने अभी तक आवेदन नहीं किया है वे अधिकारी वेबसाइट जो कि यह दोस्तों इसका ऑफिशियल पोर्टल है जो कि आपका बिहार एस्टेट का होता है तो यह है कि बीस इबीस्टेट दोर चॉ काम नहीं कर रहा है और बाकी साथ जनुविट तक बढ़ा दिये गया है तो चलिए हम पोर्टल पर चलते हैं अब देख सकते हैं कि यहां पे लिखा हुआ है एकदम की इग्जामिनेशन एस्टेट अप्टिकेशन फॉर्म दोर चॉविस और देख सकते हैं कि यहां पर एकि आप में जब जिख करें जब भी इसका सरवण ठीक होता है तब आप अपना अराम से भल दीजीगा बाकी कोई दिक्कत होने वाली बात नहीं है साथ तक्रेट बढ़ा दीक है आज दीन तारीक है तो आभी आपको चार दिन का वार मौका मिला आये आप सबी बड़े होंगे उम्मीद करता हूँ, इस वीडियो को जरूर से जरूर लाइक करें, शेयर करें, और अपने दोस्तों को भेजें, चलिए मिलते हैं किसी नपशुड़े में, साथ में चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा,